हेलो बच्चों, तो क्वेश्चन है हमारे पास, the frequency of a sonometer wire is 10 hertz. When the weight producing the tension are completely immersed in water, the frequency becomes 80 hertz. And on immersing the weight in a certain liquid, the frequency becomes 60 hertz. The gravity, the specific gravity of the liquid is, ठीक है, यानी कि लिक्विड की मुझे क्या फाइंड करनी है, डेंसिटी निकालनी है, ठीक है। तो देखो कि specific gravity का मतलब क्या होता है कि लिक्विड की डेंसिटी, ठीक। तो देखो पहले तो यहाँ पे करो 100, बिकॉज, uh, एयर में जो किसी भी, uh, देखो किसी भी वायर की फ्रीक्वेंसी जो होती है, कोई भी frequency that is maximum in air, ठीक है। अगर मैं मीडियम चेंज करता हूँ फर्दर तो वो डिक्रीज होना चालू कर देगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे क्या आना चाहिए, 100 आना चाहिए। तो फ्रीक्वेंसी इनिशियली कितनी थी, एफ वाज 100 हर्ट्ज, ठीक है, नॉट 10, इट इज 100 हर्ट्ज, ठीक। तो अब देखो कि फ्रीक्वेंसी को हम क्या लिखते हैं, देखो फ्रीक्वेंसी हम लिखते हैं F equals to one by two L under root T by mu, ठीक है। और म्यू मेरा क्या होता है, mu is equals to mass upon length, यानी लीनियर मास डेंसिटी। अब इसे मैं लिख सकता हूं mass upon volume multiplied by area, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं, बिकॉज एरिया, और अगर मैं एरिया को डिवाइड करता हूं वॉल्यूम से तो मेरे पास बचता क्या है, लेंथ बचता है, ठीक है, वन बाय लेंथ, ठीक है। तो एल बच जाएगा यहाँ से, क्योंकि एरिया को हम क्या लिखते हैं, एरिया, सॉरी वॉल्यूम को हम लिखते हैं एरिया इंटू लेंथ, ठीक है ना। हमने ये भी पढ़ा है कि हम वॉल्यूम को क्या लिखते हैं, एरिया इंटू लेंथ लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, and in case of wire volume क्या होती है, पाई आर स्क्वायर एल, तो ये कितना हो जाएगा, अगर मैं ए, और एरिया कितना होता है पाई आर स्क्वायर, और वॉल्यूम क्या होता है पाई आर स्क्वायर एल, ठीक है। तो यहाँ से भी देखो pi r square pi r square cancel, क्या बच जाएगा लेंथ, और लेंथ मुझे चाहिए नीचे, ठीक है। तो ये चीज हो गया। अब मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है मेरा, डेंसिटी, ये हो जाएगा डेंसिटी इनटू एरिया, ठीक है, क्या आ जाएगा डेंसिटी इनटू एरिया। यानी कि अब मैं फ्रीक्वेंसी को क्या लिख सकता हूँ, फ्रीक्वेंसी मैं लिख सकता हूँ one by two L under root T by pi r square into rho, ठीक है। तो ये तो अब मेरा आ गया फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल मतलब इक्वेशन आ गई कि मैं इस तरह से फ्रीक्वेंसी को लिख सकता हूँ, ठीक। तो पहला केस क्या था कि जब मीडियम मेरा एयर था, ठीक है, तो इन दैट केस जो फ्रीक्वेंसी मेरी थी वो कितनी थी, 100। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ 100 is equal to one by two L under root of T by, ठीक है, अब T by pi r square D one, सॉरी ये क्या होगा, रो, ठीक है, क्योंकि वायर की डेंसिटी क्या है मेरी, रो है, मान लो रो मेरी वायर की डेंसिटी है। अब टेंशन देखो क्या लिखेंगे हम, टेंशन मेरा होगा वॉल्यूम सबमर्ज्ड। अगर मैं किसी लिक्विड में भी, किसी लिक्विड में मैं इसे इमर्स करता हूं तो उस केस में मैं टेंशन क्या लिखते हैं, volume immersed into density of the material into, sorry density of the medium into G, ठीक है। तो अब यहाँ पे मीडियम क्या है, एयर है, तो ये हो जाएगा 100 equals to one by twelve under root V D one, मान लो एयर का डेंसिटी है, into G pi R square rho, ठीक है, ये लिख लेंगे, ठीक है। तो इसे मान लो इक्वेशन नंबर 1। अब देखो नेक्स्ट क्या है कि इसने बोला कि अब हमने इस पूरे सिस्टम को क्या किया, वाटर में सबमर्ज कर दिया, और फ्रीक्वेंसी मेरी क्या होगी 80 हर्ट्ज, यानी हम लिख सकते हैं 80 equals to one by twelve under root, अब देखो टी की जगह क्या आएगा, वी जी। अब डेंसिटी देखो क्या होगी, डेंसिटी होगी दोनों का डिफरेंस, ठीक है, D minus D one upon pi R square rho, okay. And final ये मान लो इक्वेशन नंबर 2 है, एंड इक्वेशन 3 अब किसी अननोन लिक्विड में डाला जिसकी डेंसिटी मान लो डी टू है, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी कितनी होगी 60, यानी 60 equals to one by twelve under root V G D one minus D two, ठीक है। इसकी फ्रीक्वेंसी डेंसिटी क्या थी इस लिक्विड की, डी टू, तो ये हो जाएगा pi R square rho, okay. तो ये इक्वेशन नंबर 3 आ गया हमारे पास, ठीक। अब देखो तो यहाँ पे इससे अगर मैं डिवाइड करता हूं किसे, 1 एंड 2 को, तो 1 एंड 2 डिवाइड करो तो ये आ जाएगा मेरे पास 80 by 100 will be equal to D one minus D upon D one, ठीक है, D one minus D upon D one, ठीक। तो यहां से ये आ जाएगा 4 by 5 equals to under root 1 minus D by D one, okay. Similarly इसे स्क्वायर कर देंगे अगर तो ये हो जाएगा 16 by 25 equals to 1 minus D by D one, ठीक। अब सिमिलरली देखो सेकेंड इक्वेशन में क्या करो यहाँ पे कि इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करो तो ये हो जाएगा 8 बाय 6 या फिर इसे लिख लो 4 by 3 will be equal to under root of D one minus D upon D one minus D two, square करो ये हो जाएगा 16 बाय क्या आ जाएगा ये 16 by 19, so 16 by 9 will be equal to D one minus D upon D one minus D two, ठीक है, ये चीज आ जाएगी। अब देखो तो यहां से मैं एक चीज लिख सकता हूं कि D minus D by D one की वैल्यू क्या हो जाएगी, that will be one minus sixteen by twenty five, यानी कि नाइन बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है, नाइन बाय ट्वेंटी फाइव ये मेरी वैल्यू होगी D one by D by D one की वैल्यू आ जाएगी नाइन बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करो तो यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे देखो क्या आएगा, ठीक है। तो अब इसे क्या करो, डिवाइड कर दो डी से, ठीक है, इस पूरे हर एक को डिवाइड कर दो डी से, तो ये आ जाएगा मेरा 16 by nine equals to D one by D minus one upon D one by D minus D two by D, ठीक है। तो डी वन बाई डी की वैल्यू यहाँ से लिख सकता हूँ twenty five by nine minus one divided by twenty five by nine minus D two by D, ठीक है। तो ये सॉल्व करके हमारे पास आ जाएगा, देखो इसे सॉल्व करो, ये आ जाएगा 16 by nine will be equal to 16 by nine, ठीक है। यहाँ से क्या आ जाएगा 16 by nine divided by 25 by nine minus D two by D, ठीक है। इसे फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये आएगा हमारे पास, ठीक है। इसे फर्दर सॉल्व करो, ये इससे लिख सकते हैं हम कि 25, देखो 25 by nine minus D two by D, ठीक है, किसके इक्वल होगा ये, 1 के इक्वल होगा, बिकॉज देखो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा 1 के, यानी कि यहाँ से, अ, D two by D will be equal to twenty five by nine minus one, यानी कि सिक्सटीन बाय नाइन, कितना आ जाएगा सिक्सटीन बाय नाइन, ठीक। तो D two by D one basically क्या रिप्रेजेंट करता है, this represents the specific gravity of the unknown liquid, specific gravity of the unknown liquid, ठीक है, ठीक है। तो D two by D, D two by D ही क्या, क्या रिप्रेजेंट करता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी को रिप्रेजेंट करता है। इसे सॉल्व करो, ये आ जाएगा 1.77, यानी कि उस लिक्विड की स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है 1.77। तो ऑप्शन मेरा 2 करेक्ट है। I hope you understand it well, thank you.